शोपिर्जले के अमोल पठाव पुलिस चौकी शेत्र के थरखेडा गाव में घर पर गलफ्रेंट को लाने के शिकायत बुजर्ग महिला द्वारा युवक्य पिता से करने से नाराज जीवक ने बुजर्ग महिला की साथ लाठी डंडू से जम कर मार पीट करती जिसके बाद महिला को परिजनों ने लाच के जिलास पतार में भरतिकराया आज गुरवार को घायल महिला आटो में लेट कर घटना की शिकायत और आरूपी पर कारवाही की मांग को लेकर स्पी के प्रांस पहुची यहां महिला ने आवेदन देकर आरूपी के खिलाफ कारवाही के जानने की गुहार पुले सदिक्षक से लगाई है जनकारी के अनुसार जुंदर भाई बंचकर निवासे थरखेडा ने बताया कि बुद्वार के शाम को राजा बंचकर ने लाठी डंडे से बहरेमी पूर वक्त उसकी मारपीट कर दी जिससे वेगम भी रुप से घाल हो गई महिला ने बताया कि राजा घर पर लगके को लेकर आता था जिसकी शिका attempt उसने राजा के पिता से कर दी थी इससी बात से नाराज होकर राजा ने इसके साथ लाठी डंडे से बहरेमी से मारपीट कर दी पिड़ता ने बताया कि उसके घटना की रिपोर्ट अमूल पठा पुलिस चौके में दर्चकरा इलिकन पुलिस ने उसके कोई सुनवाई नहीं की आज महिला घाल अवस्ता में आटो में लेट कर घटना के शिकायत करने सपा के पास पहुंची और हारूपी परकारवाई की मांगी है मतलब इनके साथ मार पीट हुई है कौन लगती है यह तो क्या हुआ है इनके साथ किस कारण से मार रहे थे लड़की के मारा कि तुम में क्यों हमारे पापा से लेकर आया था लड़की राजा राजा कौन लगता है अपका राजा मतलब बड़ी सुषर का मतलब नाती है तो कोई लड़की को घर लेकर आया था तो मार पीट का कारण किया रहा है मार पीट क्योंगी मतलब तुमने हमें पापा से काय के दढ़िए और कुछ बात ने बच्चे के साथ भी मार तो आना कौन से लगता है आपका रॉपोर्ट करने नहीं गहीं थी आप अब ही रॉपोर्ट नहीं लिगी आपकी घर के खुई थे कोई भी नहीं गहीं आप बच्चा कितना बड़ा है पांस साल का है